हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक जावा टी कोडिंग और लास्ट की वीडियो में हमने देखा था कि किस तरीके से हम सकते हैं अपने क्ला कर सकते हैं अब फेल तक्र अपने क्लोटym समझ सकते किस तरीके से आपने मेंमर को अड Mitt कर सकते हैं क icons के देन उसमें हम किस तरीके से कंट्रिब्यूट कर सकते हैं वो सब देखने वाले इस वीडियो तो अभी तक आपने मेडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्लेस कर लिए ताकि जब भी मैं वीडियो अप्लोड क सकते हैं त्यों इसके बात आपको अरुआबज मेडियों त этipp calm लोगा तृट किया है और अब अब्सक्राइट कर सकते हैं ने जलिए और आट तयसे वां आश्छत कर सकते हो जारो तो आपको समझेगा यहां पर और और येशन का नाम आएगा और येशन को सेलेट करने नहीं तो इसके पड़ देते हैं सब्सक्राइण चर्पारी निफटा चर्प थेलेट्थ री तो यहां पर हमारी रीडिय बनकर हो चुकी है कि कौन कौन इसमें contribute कर सकता है तो यहां पर उस repository में आजना जिसको भी आप access देना चाहते हो उस particular developer को members को तो यहां पर उस repository में आना organization की repository में then setting में then यहां पर collaborators and team पर click करना है यह देखो यहां पर एक member base access है and then direct access 0 to this repository तो यहां पर हम एक member को add करते हैं people को contribute करेंगे हम इसमें just id से जावा decoding संचे कमार यह id से में contribute करने बाला हूं इस repository में यहां पर मैंने इस repository का access दे दिया है और अभी यहां पर इस मिल चुका है then अभी इस में आ जाना है किदर अपने repository में then organization जैसा कि हम देख पा रहे हैं अभी हम यह fork option disabled है तो fork option disabled क्यों है क्यों क्यों है जो repository बनाई है organization के अंदर वो क्या है private type की बनाई है तो अभी हम जब हमारे repository private रहेगी तो उसका हम fork नहीं बना सकते हैं तो हमें सबसे पहले क्या करना रहेगा इस repository को इस organization के अंदर इस repository को हमें public बनाना होगा तभी हम इसका fork बना सकते हैं तो उसके लिए हम repository के visibility को कैसे change कर सकते है private को public then उसके लिए हम setting में जाना होगा उस repository की setting में आने के पात आपको scroll down करना होगा यहां पर आपको देखेगा डेंचर चोन करके option रहेगा इसमें यहां पर change repository visibility this repository is currently private तो इसको क्या करना है हमें public करना है तो change visibility पर click करना है then change to public I want to make this repository as a public understand reading these defects okay and make this repository public तो अभी हमारी जो repository होगी वो क्या होगी यह public हो चुकी है देखो जैसा कि आप लोग देख पा रहे है अभी हम यह देखो fork का option enable हो चुका है right तो अभी हम क्या करेंगे fork create करेंगे then अभी यह देखो हमारे repository public है fork enable है then fork पर click करेंगे यह हमारा जो organization के अंदर repository है उसका हम fork बनाने चाहरा है यहां पर देखो मैंने select कर लिया है यह मैंने already add किया था जो contribute कर सकता है तो यह मैंने member or add किया था java decoding name है उसका तो यहां पर अभी मैं create fork पर click करूँगा तो क्या होगा इस repository का एक fork create हो जाएगा यह देखो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो कि java decoding यह मेरा individual account है तो यहां पर देखो individual account है उसमें क्या हुआ है fork java project one करके fork create हुआ है और वो fork कहां से create हुआ है fork from java decoding यह देखो organization का name java decoding software technology और यह repository से fork ready हो गया इस account में ठीक है अभी हम क्या करेंगे यह देखो यहां पर भी आप देख सकते हो कि यहां पर भी हमारा बन देख रहा है fork is created one right यह देखो यह फॉर्क के एजिस्टिंग ओलड़ी यहां से जो fork बना है कहां से बना है इस organization से बना है परिजनल परिट्री में कुछ भी changes कर सकते हैं तो चलिए मैं इसमें क्या करता हूँ एक file add कर देता हूँ create a new file इसरे को इत्री में फाइल का नाम देता हूँ test.java और यहां पर class बना देता हूँ class test ठीक है और इसमें हम क्या करती थे एक method public aesthetic aesthetic white man एक man method बना लेते हैं strain.rgs argument and then okay now we have a big message system.out.print print element file और यहां पर welcome to java team ठीक है और इसको मैं क्या करता हूँ? commit कर सकता हूँ यहां से इसका लाना तो यहां पर message message देना है जो भी file commit कर रहे हो in meaningful added a new test class ठीक है new test class and then commit और यहां पर एक commit हो चका है successfully यह देखो this branch is having one commit and यहां से भी आप देख सकते हो यहां पर देखो initial commit यह था और हमारा भी added यह comment यहां से आप देख सकते हैं क्या क्या changes हुए है तो इसमें क्या हुआ मैंने class add की है और यह देखो सारे लगए plus एक class add की है अभी क्या करूंगा मैं class add हो गई changes हो गई यह हमारे fork में right तो अभी क्या करना अभी देखो अगर मैं अपना original repository open करता हूँ तो इसमें वो changes नहीं है see यह organization का यह java project repository है इसमें वो changes अभी नहीं देख रहे है right तो अभी यह changes नहीं देख रहे हैं बट हमने जो changes कियें वो खावी कियें अपनी fork repository fork बनाया था उस repository में changes किये है तो अभी changes नहीं चंजिस को अभी आप सब्देजें कि किस तरीके से हम fork बना सकते हैं organization में organization repository के किस तरीके से Fort 최 Guards work सकते हैं अभी क्या करें हैं next video में देखेंगे यह changes हमारे fork repository में changes हुए है उसको man repository में our organization repository में किस तरीके से मर्ज कर सकते हैं तब इस वीडियो में इतना ही मिलते नेक्स वीडियो तब तक लिए बाए थेंक्स पर वाचिंग